सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए।
स्वागत है बच्चों आपका अपने YouTube channel Adequate Academy पे। और आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो ईवीएस का है, पेपर वन के लिए, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और जो तीस क्वेश्चन से हमारे हर बार इससे आते रहे हैं। चलिए बच्चों हम स्टार्ट करते हैं। ये कुछ सोशल साइट्स हैं जिसके माध्यम से आप हम हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। यदि आपकी इच्छा हो, वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर आप करें, ठीक है। जो बच्चे पहली बार जुड़ रहे हैं वो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें बच्चों, ठीक है। ये आईडी है आपका, फेसबुक पे सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब पे, इंस्टा पे और आप ट्विटर पे और टेलीग्राम पे भी, ठीक है बच्चों। तो Adequate Academy के नाम से है और आपकी आईडी ये है। चलिए बच्चों अब हम स्टार्ट करते हैं। कुछ हम जो ईवीएस के बारे में मोस्ट तथ्य है जो हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो हम उसके पहले से पढ़ने से पहले बच्चों हमारे जो कुछ है पॉइंट्स हम इन सभी को देख लेंगे किस किस तरीके से ये जो हमारा है उन सभी के बारे में आज हमें पढ़ना है बच्चों। तो सबसे पहले आज हम जानेंगे बच्चों वो है हमारा <clears throat> the valley of flowers. अब the valley of flowers में हम बच्चों सबसे पहले जानेंगे जो ये आप पेंटिंग देख रहे हैं यहाँ पे बच्चों, ये जो आपको पेंटिंग दिख रही है, अब ये पेंटिंग कहाँ की है उसके बारे में हम आपको बताते हैं बच्चों। तो ये पेंटिंग को बताने से पहले बच्चों आपको यह बता देते हैं, ये जो पेंटिंग है बच्चों ये मधुबनी की पेंटिंग है, इसको फॉक आर्ट भी कहा जाता है। और ये मधुबनी डिस्ट्रिक्ट ये कहाँ पड़ता है बच्चों, ये बिहार में पड़ता है। ये कई बार हमसे पूछता भी है कि मधुबनी डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है, या तो फिर आपको बिहार को मैप में शो कीजिए, इस तरीके से आपसे पूछेगा बच्चों, ठीक है। तो इसमें जो इसकी जो खासियत पेंटिंग की क्या है बच्चों, हम उसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं। ये जो इसको मधुबनी है और ये जो बच्चों है हमारा डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार में, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे क्या है फेस्टिवल, अब कई प्रकार के फेस्टिवल ओकेजन्स भी मनाए जाते हैं। The wall of the houses there the country yards and the painted with the such as pictures. अब ये जो क्या है पिक्चर्स बनाते हैं, कई चीज़ें जानवरों की, एनिमल्स की होती है उसमें, और आपके जितने भी बर्ड्स होते हैं और उसमें ह्यूमन बीइंग होते हैं। तो इसमें ये जो कलर का जो यूज़ करते हैं बच्चों, वो कई प्रकार के कलर का यूज़ करते हैं। जैसे चावलों को पीस कर उसका कलर बनाना, उसका यूज़ करते हैं बच्चों। और कई चीज़ें इसमें ऐसी है जो कि ये यूज़ मिक्स करके बनाते हैं। तो colour has mixed, the colour use to the Madhubani painting are very special to, वो बहुत ही स्पेशल होता है। और वो किस चीज़ का होता है बच्चों, इंडिगो नील पेंट, ठीक है। दूसरी चीज़ हमारी क्या होता है, थर्मेटिक टर्मेटिक, टर्मरिक, टर्मरिक हल्दी कलर्स और फ्लावर्स और ट्री से जो भी वो फ्लावर जो पीस के उसको क्या बनाते हैं, कलर बनाते हैं और इसका यूज़ वो उसमें करते हैं। तो बच्चों ये जो क्या होता है, चावल के जो आ जो चावल होता है उससे भी बनाते हैं, ये जो पेंटिंग होती है, ठीक है ना। और ये पूछा भी जाएगा ये जो मधुबनी पेंटिंग कहाँ से रिलेटेड है, तो आपको बताना है। उसमें पेंट में जो किस चीज़ का यूज़ किया जाता है, ये आपका इंडिगो नील्स और आपका वो जो है टर्मेट, टर्मेटिक जो आपका टर्मेटिक हल्दी है जो उसके कलर को यूज़ किया जाता है फ्लावर और ट्रीज के, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर जो इसकी पेंटिंग में हमें क्या क्या चीज़ देखने को मिलती है, जो ह्यूमन बीइंग और एनिमल्स, बर्ड, फेस, ये सारी चीज़ें हमें देखने को बच्चों इसमें मिल जाती है। ये देखिए यहाँ पे कुछ है बर्ड्स, फिश और अदर एनिमल्स को हमें देखने को हमें इसमें मिलता है। तो जैसे कि हमने इसमें प्रिया हम दोबारा से बताते हैं, जो मधुबनी पेंटिंग कहाँ से रिलेटेड है, ये एक डिस्ट्रिक्ट है मधुबनी बिहार का। यहाँ की जो फॉक आर्ट जो है बहुत ही फेमस है पूरे हमारे यहाँ पर। और यहाँ पे इसमें क्या किया जाता है, कई प्रकार के क्लॉथ्स में बनाया जाता है, सॉल्ट्स में बनाया जाता है, ठीक है। इसमें कलर का यूज़ किया जाता है, इंडिगो नील्स का यूज़ किया जाता है तथा टर्मेटिक, टर्मेटिक, टर्मिक हल्दी का यूज़ कलर यूज़ किया जाता है तथा फ्लावर्स और ट्रीज को पीस के भी कलर यूज़ किया जाता है। और बच्चे जो चावल जो होते हैं उसके इससे पेंटिंग भी बनाई जाती है गेहूं और चावलों से, ठीक है। तो आइए बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टोरी पे। बच्चों ये जो हमारी जो नेक्स्ट स्टोरी है वो है हमारी जो हम जानेंगे, ये है हमारे बच्चों कन्नौज डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तो बच्चों ये जो कन्नौज डिस्ट्रिक्ट है हम इसके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं कि कहाँ पर है। तो कन्नौज बच्चों ये जो एक डिस्ट्रिक्ट है जो उत्तर प्रदेश में है। अब उत्तर प्रदेश में जो वो है डिस्ट्रिक्ट कन्नौज, और वो उसकी खासियत क्या है हम उसके बारे में जानते हैं बच्चों, ठीक है। तो कन्नौज में जो कन्नौज डिस्ट्रिक्ट है जो उत्तर प्रदेश में, वो फेमस है किस लिए, इत्र के लिए और truck loads of the flower, flowers के लिए भी है और the neighbouring of the areas for the purpose. इत्र, ठीक है, इत्र जिसको हम बोलते हैं, इत्र के लिए बहुत ज़्यादा यह फेमस है। और यहाँ पर इत्र, रोज वाटर, केवरा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर क्या होती है, प्रिपेयर्ड फ्रॉम द फ्लावर, यहाँ से बनती है। मतलब कि जो फूल हैं उनसे यह सारी चीज़ें इत्र बनाए जाते हैं, रोज़ वाटर बनाया जाता है, केवरा बनाया जाता है, ये चीज़ फेमस है। तो आपसे वो सीरीज में पूछा जाएगा सीटेट में कि जो ये जो दी गई है संबंधित जितनी भी जो पॉइंटेड है वो कहाँ से संबंधित है, तो उसमें कुछ अगर कन्नौज डिस्ट्रिक्ट से अगर वो मैच नहीं खाती तो वो क्या होगा, और इवन इसमें हमें छांटना है बच्चों, ठीक है ना। अब इसमें क्या है, thousands of peoples in engage in this work, बहुत सारे हजारों लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। तो हमने इसमें क्या जाना बच्चों, जो हमारा कन्नौज डिस्ट्रिक्ट है वो यूपी में है और यूपी में क्या है, फूल की जो खेती है बहुत ज़्यादा होती है। <clears throat> यहाँ पर क्या है, मोस्ट ऑफ जो ये फेमस है इत्र के लिए, और फूल को जो क्या है, फूल से इत्र बनाया जाता है, केवरा बनाया जाता है, वाटर रोज बनाया जाता है, इस तरीके का काम करते हैं। इसमें इन्वॉल्व बहुत सारे लोग मिलकर काम करते हैं इस रेसिपी को। अब आगे हम आगे बढ़ते हैं इसी को नेक्स्ट स्टोरी पे बच्चों।
अब नेक्स्ट नेक्स्ट स्टोरी जो हमारी है बच्चों, ये हमारा गिजू भाई गिजू भाई बड़ेका के बारे में। तो जो गिजू भाई बड़ेका हैं बच्चों, हम उसके बारे में आपको एक पिक्चर भी दिखाते हैं, आपको उनकी जो पिक्चर्स है, गिजू भाई बड़ेका है, वो हमारे ये देखिए गिजू भाई जो बड़ेका हैं, ये उनकी पिक्चर है और इनकी एक पुस्तक थी दिवा स्वप्न। इन्होंने जो जीव के बारे में बहुत कहानियां लिखी जो कि बच्चों से संबंधित है। कई एक ऐसी पंक्तियां जिसमें बताया गया मैं रहूं कहाँ, मैं खेलूं कहाँ, मैं कहाँ दौड़ूं कहाँ, ये जीवों के बारे में बताया है। क्योंकि इनका कोई घर नहीं होता बच्चों, क्योंकि हम तो क्या होते हैं, हम एक आर्थिक रूप से कार्य करते हैं, लेकिन ये कोई कार्य कार्य करते हैं लेकिन इनको कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं होती। तो गिजू भाई बड़ेका ने इनको काफ़ी ज़्यादा इन्होंने ये लिखा है और इन इनके बारे में कई बार हमारे सीटेट में अभी इस बार पूछा भी था बच्चों, तो उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है ना। गिजू भाई बड़ेका हमारे कहाँ से संबंधित है, ये हमारे गुजरात से हैं। और इन्होंने क्या किया, he wrote the many stories book, जैसे देवा स्वप्न आपको बताया, many stories of lots for the letter भी लिखा है इन्होंने, और for the children purpose, only the children, बच्चों के लिए लिखे गए हैं ये काफ़ी चीज़ें। और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने इंक्रीज किया है बच्चों को observe the world around them, जो जितने भी जो पंछी हैं हम उसको किस तरीके से समझे, वो उनको किस तरीके से उनकी भावनाओं को समझने के तरीके को हमें समझना है। तो ये चीज़ हमें गिजू भाई बड़ेका ने बताया हमें, ठीक है ना। तो ये उत्तर प्रदेश में जो रहते हैं, ठीक है, उत्तर प्रदेश बोल रहा हूँ बच्चों, सॉरी गुजरात में, ठीक है, गिजू भाई बड़ेका। अब आगे नेक्स्ट स्टोरी बात है हम बच्चों। अच्छा, अब नेक्स्ट स्टोरी में आने से पहले हम बच्चों हम यह जानते हैं कई ऐसे पंछी हैं जो बर्ड्स हैं जो कि अपने जो एग्स हैं खुद कैरी नहीं करते और वो दूसरे के एग्स में जाकर, नेक्स्ट में जाकर वो अपने एग को देते हैं। जैसे ही वैसे ही वो है हमारी कोयल। अब बच्चों ये जो कोयल है, कोयल ही बहुत ही सुरीली होती है और ये क्या होती है, बिल्कुल ही डिफरेंट होती है किससे, क्राउ से। अब क्राउ क्या, इसकी जो आवाज़ होती है बच्चों, जो कोयल की आवाज़ है, जो सिंग्स वेरी वेल, सुबह सुबह ये गाती है। ये वातावरण जो हमें ज़्यादातर देखने को मिलता है वो हमें गांव के क्षेत्र में ज़्यादा देखने को मिलता है। अब ये क्या है, यह अपने जो एग्स है, यह does not make to it own nest, ये अपने अंडे अपने घोंसले में नहीं देती। क्यों? क्योंकि यह क्या करती है, अपने अंडे किसके घोंसले में देती है, lays its eggs in a crow nest, ये कौवे के घोंसले में देती है, क्योंकि इनके और कौवे के जो अंडे हैं वो सिमिलरिटीज होती है, ठीक है, इसीलिए उसके में जाके देती है। और the crow has them to alone with the own eggs, और वो उसको अपना समझ के पालती है। जो कौवा होता है वो इसके अंडे को अपना समझ के पालने लग जाती है बच्चों। तो ये थी हमारी कुछ कहानी, ये जो कॉल के बारे में हमने बताया था। अब आगे आते हैं हम नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बच्चों।
अब बच्चों ये जो हमारी नेक्स्ट स्टोरी है वो है ये वीवर बर्ड। अब वीवर बर्ड ये है क्या बच्चों, हम इसके बारे में हम सबसे पहले चीज़ जान लेते हैं। वीवर बर्ड ये कौन सा है? The sun bird makes the nest that hangs from the branches of a small tree और बजेस। ये क्या है? वीवर बर्ड जो बनाती है कई चीज़ें, जो झाड़ियों से, बजेस से, इन सभी चीज़ों से क्या करती है, वो अपना घोंसला बनाती है। तो बच्चों इसमें क्या है, सबसे पहली चीज़ वो हर एक इवनिंग में वो क्या कहते हैं, सनबर्ड क्या करेगी, वह कई चीज़ें ऐसी करती है नेस्ट को बनाने के लिए, वह उसके नेस्ट में हेयर, ग्रास और ट्विंस, ड्राई लिप्स, ये आदि चीज़ें होती है। Cotton wool, bits, tree bark, pieces of the cloths, rugs, इन सभी चीज़ों से मिलकर वो बनाती है। अब एक चीज़ इसकी क्या खासियत है बच्चों सन बर्ड की, जो आपने वीवर बर्ड है, अब इसमें क्या है, the male Weaver birds वो क्या करती है, male weaver birds beautiful woven woven nest, वो एक अच्छा नेस्ट बनाने में बहुत ही अहम भूमिका निभाती है, ठीक है। दूसरा चीज़ क्या है बच्चों, इसमें फीमेल, जो फीमेल होती है, looks at all the nest and the chooses the one of the she likes the best of the decided to which lay her eggs. और वो उस चीज़ में सब चीज़ देखती है कि कहाँ पर उसको अंडे देने हैं, उन सभी चीज़ों को वो देख कर ही क्या करती है, अपने एग्स को ले करती है, ठीक है। ये चीज़ आप देख लीजिए यहाँ पर है। अब आगे आते हैं हम बच्चों नेक्स्ट स्टोरी पे। इसी तरीके से कुछ पंछी हैं, bird feeds different kind of different needs. जो कुछ बर्ड्स हैं और उसके डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस हैं बच्चों, उनके बारे में हम जानते हैं, ठीक है। अब ये यहाँ पे जो है, ये आपने देखा, ये जो फर्स्ट है जो टू स्विम टू वाटर, ये वाटर, वाटर में, पानी में तैरने में मदद करते हैं, ऐसे ऐसे जो होते हैं फिट। और ये क्या है, hold to the tree branches, ये पेड़ को पकड़ने में बहुत मददगार होते हैं, जैसे ये कि हैंड्स के होते हैं इन सभी चीज़ों के। टू कैच द, ये शुतुरमुर्ग के होते हैं बच्चों, ठीक है। और ये हमारा कम टू ट्री, ये ट्री पर चढ़ने के लिए। और ये वॉक टू लैंड, ये कई ऐसे जो पंछी हैं जो बड़े बड़े हैं, जो कि वॉक टू लैंड, जो पृथ्वी पे चलते हैं, वो उनके पास ऐसे फिट होते हैं और वो उनको इस चीज़ में मदद करते हैं लैंड पे चलने में। नेक्स्ट स्टोरी बच्चों, नेक्स्ट स्टोरी बच्चों हमारी ये है bird beaks according to food. अब वो क्या करते हैं, किस किस तरीके से वो जो अपने खाने खाने की जो उनकी क्षमता है वो किस तरीके से, to tear and eat meat, जो ईगल है और ये बाज है उसमें के बारे में बताया गया, वो क्या करती है, ऐसी जो है उनकी वो क्या करती है, टीयर करती है, चीर के खाती है। और ये क्या है हमारा टू मेक होल्स, जिसको हम क्या कहते हैं, वुड जो जो लकड़ियों में छेद कर देती है, वो पंछी है, हिंदी में याद नहीं आ रहा बच्चों, आप यदि आपको पता है कमेंट बॉक्स में लिख के आप बता दीजिए, ठीक है। अब ये हमारे क्या एक the sucker nectar from the flowers, एक क्या है ये जो है कि फ्लावर्स जितनी भी जो नेक्टर होता है उसको निकाल के खाती है ये। एक बर्ड है यहाँ पे बच्चों हमारा to find the insects और the worms mud, ये मड से जितने भी जो इंसेक्ट्स हैं उसको निकाल के खाने की खाती है इस तरीके से। इसकी जो चोंच होती है वो लंबी होती है, सीधा वो डालती है मड में और वो सीधा निकाल लेती है। ये क्या है बच्चों, they break and the crush the seeds, ये जो है कि जो बीज कोई सा भी होगा उसको क्रश कर देती है और उसको सीड्स को ब्रेक तोड़ सकती है। एक बच्चों हमारा यहाँ पर है कट मैनी फूड्स, ठीक है बच्चों, ये तो हमने कुछ चीज़ों के बारे में जाना, फिट के बारे में और हमने बर्ड बिक्स के बारे में, ठीक है, बिक्स में चोंच। अब आइए बच्चों हम इसमें जो पढ़ते हैं नेक्स्ट, एनिमल टीथ। अब एनिमल टीथ किस किस रूप में जो हेल्प करती है उसके बारे में हम जानते हैं बच्चों। तो एनिमल्स जो आपका टीथ है, तो जो काव है, cow have the short front teeth, उसके पास क्या होती है, काव के पास वो जो शॉर्ट जो फ्रंट में जो टीथ होती है वो होती है टू सिपिंग ग्रास, वो ग्रास को खाने में मदद करती है बच्चों। They teeth on the sides are the large, जो उसके साइड्स के होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं, फ्लैट और the chewing the grass, उसको ग्रास को च्यूइंग करने में खाने में बहुत मदद करती है। अब cats, cats have the sharp teeth for the tearing the cutting meat, वो मीट को बहुत तेजी से जल्दी से काट लेती है और जो उसके सिर, जो उसके दांत होते हैं वो बहुत ही शार्प होते हैं बच्चों। इस तरीके से नेक्स्ट आते हैं हम स्नेक के बारे में। अब स्नेक क्या, snake have the sharp cover teeth, वो उसके ढके हुए होते हैं और उसी के जरिए वो क्या करता है, वो आ, किसी भी व्यक्ति को, किसी भी मनुष्य को डसता है, ठीक है। ये जो इसके टीथ है ये देखिए आप इसमें जहाँ पे ये दिखेगा आपको, snake have sharp curve teeth but they do not chew, but ये चबा नहीं सकता और ये अपने शिकार को चबा नहीं सकता। Snake always swallow the their food, वो हमेशा निगलता है, ठीक है। एक है बच्चों हमारा गिलहरी, स्क्वायरल्स, और पूछा जाता है वो कौन सा जो पशु है, मतलब एनिमल्स है जिसके दांत बढ़ते रहते हैं और वो अपने दांत को छोटा करने के लिए घिसता है, वो कौन है बच्चों, वो गिलहरी ही है, ठीक है बच्चों, ये चीज़ याद रखना आप अपने। तो ये squirrel front teeth keep the growing throughout their life, वो जिंदगी भर बढ़ते रहते हैं। They have to keep gagging on things to keep their teeth from the becoming too long, धीरे धीरे उसके बढ़ते हैं, इसीलिए वो उसको घिस कर क्या करती है, छोटा करते रहती है। चलिए बच्चों हम नेक्स्ट स्टोरी में पढ़ते हैं। अब अब एक जो स्टोरी है बच्चों हमारी वो है आ न्यू वरी। अब आ न्यू वरी जो हमारा है एक बच्चे की स्टोरी है जिसमें कि हमारा ये बताया चौपाटी जो बीच है वो मुंबई किनारे। तो ये आपसे कई बार पूछता है कि चौपाटी जो बीच है वो कहाँ पर लोकेटेड है, वो आपको बताना है। उस तरीके से आपको ये बताओगे तो आपका ठीक है, अदरवाइज ये चौपाटी बीच के बारे में बस इसमें हमें यही जानना है बच्चों। अब आइए हमारे नेक्स्ट में, नेक्स्ट है बच्चों जो ये हमारी पिक्चर्स है, ये बनियान ट्री है बच्चों। कौन सा ट्री है बच्चों ये? Banyan tree. अब बनियान ट्री ये आपने सुना होगा हमारे गांव में जो हमारा जो बरगद का पेड़। There was the tree growing close to lamp post, the tree was the full leaves, इसमें पूरे पत्ते भरे हुए होते हैं। The light of the bulb was the blocked, इसमें कई चीज़ें ऐसी होती है जो इसकी बहुत विशेषता है, इसकी जड़ें होती है जिसमें बच्चे क्या करते हैं बहुत ज़्यादा उसके छाँव में जाके खेलते हैं, बैठते हैं, बड़े लोग पत्ते खेलते हैं, ये सारी चीज़ें। Before they have to do this they need to take return permissions to government. यदि कई ऐसे जंगल है जहाँ पर कि उनको रिजर्व कर दिया गया है, जैसे कि जिम कॉर्बेट हो गया बच्चों आपका, ठीक है, जिम कॉर्बेट हमारा उत्तराखंड में है, जहाँ पर कि वो उसको काटने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है गवर्नमेंट से, और वैसे किसी को काटने की अनुमति नहीं मिलती है, ठीक है बच्चों। तो ये कुछ परमिशंस है गवर्नमेंट की लेनी पड़ती है, ठीक है ना। और ये जो आज की जो वीडियो है बच्चों ये हमारी समाप्त होती है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप शेयर, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। इसी तरीके से हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे बच्चों और ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, इंपॉर्टेंट स्टोरीज़ के साथ। जब तक के लिए लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें बच्चों। Thank you so much.